Hello friends, welcome to my channel. आज हम ये जैकेट स्टाइल कुर्ती बनाएंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर प्लेन फैब्रिक लिया है 2.5 मीटर, ये कॉटन का है, और प्रिंटेड फैब्रिक लिया है 1.5 मीटर, ये भी कॉटन का है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और टॉप पार्ट की लेंथ मैंने ली है 14.5 इंच। अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ 6.5 इंच, आर्मोल भी मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ 9 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करना है और हल्का सा राउंड शेप दे देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। यहाँ पर भी थ्री इंच लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख देंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की भी कटिंग कर ली है। अभी हम जैकेट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने फैब्रिक को टू फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और ओपन साइड से ही हमें फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रखना है। अभी हमें जैकेट पार्ट की लेंथ लेनी है तो टॉप पार्ट से टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ सिक्सटीन पॉइंट फाइव इंच और इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद में हम इसे एज it is mark कर लेंगे, नेक, आर्मोल और साइड में जैसा है वैसा ही मार्क करेंगे।
तो इस तरह से हमें सिर्फ लेंथ बढ़ा लेनी है यहाँ पर। उसके बाद में हम इसे इसी शेप में कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी टॉप पार्ट को हटा देंगे। अभी नेक को हम टू इंच बढ़ा लेंगे। जैकेट का नेक हम थोड़ा सा डीप रखेंगे और इसे कट कर देंगे। और जैकेट में हमें फ्रंट में टू इंच का डिस्टेंस चाहिए, तो यहाँ पर हम वन इंच पे मार्क करेंगे और इसे कट कर देंगे। तो देखिए हमारा जैकेट का पार्ट इस तरह से आएगा। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है, ये देखिए। अब यहाँ पर फोल्ड साइड है। सबसे पहले स्लीव की लेंथ लेंगे, तो स्लीव की लेंथ मैं ले रही हूँ टेन इंच, तो यहाँ पर टेन इंच पर मार्क करना है। अभी हम स्लीव की ब्रॉडनेस लेंगे, तो वो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। जितना आपका आर्म होल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। अब यहाँ पर थ्री इंच डाउन मार्क करना है और यहाँ से हम स्लीव का शेप देंगे इस तरह से। अब यहाँ पर स्लीव बॉटम लेंगे, तो स्लीव बॉटम मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। अभी हमें इसे ओपन कर लेना है और फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे, तो बॉटम पार्ट की कटिंग हम अम्ब्रेला कट में करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को टू फोल्ड किया है। अभी इसे हमें ट्रायंगल में फोल्ड करना है। ये देखिए इसे अच्छे से फोल्ड करेंगे, बीच में कोई भी सिलवटें ना रहे। देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी जो हमने टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर एडजस्ट करेंगे इस तरह से, और यहाँ पर हम वेस्ट लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
और उसके बाद में हमें इसकी लेंथ लेनी है बॉटम पार्ट की यहाँ से। तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ ट्वेंटी एट इंच। उसके बाद में हमें इंची टेप को सरकाते हुए पूरे में ट्वेंटी एट इंच पे मार्क कर लेना है और इन सारे पॉइंट्स को हमें राउंड में जोड़ देना है इस तरह से। और उसके बाद में इसकी हमें कटिंग कर लेनी है यहाँ से और यहाँ से। तो इस तरह से हमने बॉटम पार्ट की कटिंग कर ली है। तो ये देखिए, ये हमारे पास फ्रंट और बैक के लिए दो पार्ट्स हैं। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। सबसे पहले हम नेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से हमें बैक पार्ट लेना है और बैक नेक के लिए भी हमें इसी शेप की स्ट्रिप लेनी है। इसे भी हम इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अभी हमें यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। और सेम इसी तरह से हमने बैक पार्ट में भी स्ट्रिप को अटैच किया है। यहाँ पर भी हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और उसके बाद में हम इसे भी फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक बना लिया है। बाद में हम यहाँ पर हैंड स्टिच करेंगे और इसी तरह से हमने बैक नेक भी बना लिया है। अभी हम जैकेट पार्ट बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इस पार्ट को फिनिश करेंगे। तो इसके लिए ये हमने यहाँ पर क्रॉस स्ट्रिप ली है, तिरछी पट्टी। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा के इसे अटैच करेंगे। इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने ये क्रॉस स्ट्रिप ली है, इसे भी इसके ऊपर रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को अटैच कर लिया है दोनों साइड में। अब यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में डबल फोल्ड कर देंगे। इसी तरह से दूसरे साइड की स्ट्रिप भी हम फोल्ड कर देंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने नेक पार्ट को बना लिया है। अभी इसके बॉटम को हमें डबल फोल्ड कर लेना है।
तो इस तरह से हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है और इस तरह से हमारा जैकेट का पार्ट रेडी है। अभी ये हमारा फ्रंट का पार्ट है तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हम बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देंगे, सीधी साइड अंदर रख के हम यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से हम बैक पार्ट के भी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। अभी जैकेट वाला पार्ट हमें इसके ऊपर रखना है और यहाँ पर हमें आर्म होल और साइड में इसे स्टिच करना है। दूसरे साइड को भी इसके ऊपर रखेंगे और आर्म होल और साइड में स्टिच कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने आर्म होल और साइड में स्टिच किया है, बीच में ये ओपन ही रहेगा इस तरह से। अभी बैक का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर अटैच कर लेंगे। अभी देखिए स्लीव में हम ये बॉर्डर अटैच करेंगे। तो बॉर्डर की लेंथ मैंने ली है सेवन इंच। तो अभी हम इसमें से एक साइड की स्लीव को साइड में रखेंगे। बॉर्डर को हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। उसके बाद में हम बॉर्डर को सीधी साइड में टर्न करेंगे और इसके बॉटम को हम डबल फोल्ड कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दोनों स्लीव में बॉर्डर को अटैच कर लिया है। अभी हम शोल्डर पे स्लीव को अटैच करेंगे। तो स्लीव को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और इस तरह से हम इसे स्टिच कर लेंगे। इसी तरह से दूसरा स्लीव भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है। बाद में हम यहाँ पर बटन स्टिच कर लेंगे। अभी देखिए इसके बॉटम में हमें बॉर्डर अटैच करनी है। तो इसके लिए ये हमने बॉर्डर ली है। तो ये स्ट्रेट पट्टी है और इसकी जो लेंथ है वो मैंने ली है एट इंच। तो इसे हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और हम इसे पूरे में सिलाई लगा के अटैच करेंगे फ्रंट और बैक में। उसके बाद में हम इसे सीधी साइड में टर्न करेंगे। तो इस तरह से हमने पूरे में बॉर्डर को अटैच कर लिया है। अभी हम इसे उल्टा करेंगे और उसके बाद में हमें स्लीव से लेके बॉटम तक फिटिंग कर लेना है दोनों साइड में और इसके बॉटम में हमें डबल फोल्ड कर लेना है। Thank you for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.